इसका मक्सद यह है कि जो मौझूदा हालाद में जो गौर्मेंट के डिफरेंट पॉलिसीज हैं चाहे वो एकनॉमिक डेवलेमेंट की हूँ या इक्विलिटी बराबरी की हूँ या शोशल जस्टिस की हूँ उसको उस पर बहस किया जाए और यह देखने की कोशिश की जाए कि मुल्क हमारा कहां खड़ा है और हम इस कॉन्फरेंस के जरिए कैसे जो गैर बराबरी है या जो इकनॉमिंग इंजस्टिस है उसको दूर कर पाए अलम जी आप शर्च कर रहे हैं अभी जैसे बजट आया है सब्सक्राइब करेंगे जो आज इस वक्त मतलब आप एजूकेशन पॉलिसी की बात करें तो हमारे हैं जैसे एजूकेशन में अभी इस वक्त सबसे जो बुरी हालत है वह एजूकेशन की है है अपना इंवेस्मेंट दिन वा दिन गिराया है घटाया है और ओर आल जो इंवेस्मेंट एजूकेशन का होना चाहिए था इन टरम्स अव जीडीपी वह भी गिरता जा रहा है जैसे कि इस मुल्क के लिए कम से कम जो कि कोठारी कमिशन ने 1967 में ये कहा था कि 6 परसेंट आप जीडीपी होना चाहिए इस वक्त जो हमारा टोटल मतलब जीडीपी है इन टरम्स अव पब्लिक एक्समेंट इजूकेशन वह सिर्फ और सिर्फ 3.6 परसेंट है उसमें भी जो हायर एजूकेशन है वो हायर करें कि हम इनवर्सल एलिमेंटरी देंगे और आने वाले दिनों में हम अगर बच्छों को देखें तो जाके हायर एजूकेशन में जाए हालाथ मुझे लगता है कि अब तक बिल्कुल उल्टे हो रहे हैं कि गरीद अपके के लोग हाह एकर एजूकेशन में नहीं जा पाए चाइना से कंपेर करें और यूस से कंपेर करें हम कहीं भी उनके आसपास भी नहीं खड़ें तो हमारे हैं पीजडी या एमफिल करने वाले इस्टुएंट्स की दिन बदिन तादाद घटी जा रही है और किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए रिसर्च और डवलम्मेंट बहु जो प्रिवेटिजेशन है वह गवर्नमेंट करें अलग चीज़ है लेकिन जो पब्लिक ली रन इंस्टुशन है उनमें जो इस तरह की कंडिशनाल्टी है कि जो है इंस्टुशन खुद रेस करें फी बढ़ा के और इस तरह से करके वह बहुत जादा आने वाली दोनों में जो गरीब तबका है या इवन जो गरीब तबका नहीं भी है उनके लिए भी परिशानी होगी जैसे मैं आपको बता हूँ कि जैनु में एक सिमिस्टर में अगर मैं डे स्कॉलर हूं तो मुझे 200 रुपे से कम जो है वो मतलब फीस देनी पड़ती है लेकिन अगर कोई प्रा जो कर चुके हैं उनको साल में साहिब दो या तीन इंक्रिमेंट वगरा देते थे अब उस पर भी मलब साहिए उनको नहीं दे रहे हैं अब इस देखे क्या है ना कि ओर आल जो मतलब हाईर एजूकेशन में वेकेंसी आपने आप में बहुत सादा है बहुत सादा है रिजु अगर वो कम देंगे तो जाहिड सी बात है गवर्मेंट का खर्चा कम होगा बस अब यह मानना है कि जो रोजी रोटी और स्वास्त के लिए उनकों लड़ाते रहो अगर इनका पेड़ भर जाएगा तो यह अपने मांगों रखेंगे नहीं देखें मेरा मानना यह है कि पब्लिक इंवेस्मेंट नहीं बढ़ाएंगे तो अच्छे रिस स्कॉलर अच्छे क्रिटिकल थिंकर अच्छे साइंटिस्ट अच्छे एकॉनमिस नहीं पैदा कर पाएंगे तो हमें इस बात की जरूरत है कि गवर्मेंट इस हाइर एजुकेशन नेगलेट ना करे और प् सब्सक्राइब करेंगे किसी बात के लिए तो वह किस तरीक है कि डिजिटल इंडिया बने हैं इंफॉर्मेशन तो आपको थिंकिंग और रिसार्च और इन सारी चीज़ों से जनरेट करना है तो जाहिए सी बात है अगर उस सेग्मेंट को नेगलेट करेंगे तो आप इंफ मतलब वह नहीं करेंगे ना कि आपका डिजिटल और सारा जो प्रोसेज है टेकनोलोजी का वह काम करेगा तो सबसे अहम जरूरत वही है कि इन्वस्टीज में भरती की जाए जो भी वेकैंसी है उसको फिल किया जाए इस्कॉलर्शिप को टाइम ली दिया जाए बहुत सारे दो हजार सोला में जो गवर्मेंट आफ इंडिया ने डिस्पर्स किया वो 369 है तो जाहिट सी बात है आपने वन थर्ट गठा के स्कॉलर्शिप डिस्पर्स किया कितने ऐसे माइनॉर्टी स्टुनेंटर हैं जो इसकॉलर्शिप मिली नहीं जबकि बहुत मिनिमम है एक हजा करना चाहते हैं जो इस्टुडंट से अपने मेरा मानना तो यह है कि जो एजुकेशन और हेल्थ है यह स्टेट की रिस्पॉंसिबिटी है और इंडिया वेल्फेर इस्टेट उसको इन दोनों मुद्धों पे जैसे अधर युरूपेन या बड़ी एकॉनमीज पूरी कर दो